नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे UPTET 2021 के RESULT के बारे में, साथ ही UPTET की गलत आंसर की को लेकर, जिसका इंतजार पिछले अगर बात की जाए दो महीने से आंसर की को लेकर किया जा रहा था। 22 से 23 लाख अभ्यर्थी इस परीक्षा के अंदर सम्मिलित हुए थे, लेकिन जब समय आया आंसर की जारी करने का तो मामला कहीं ना कहीं पीएनबी की तरफ से लटका दिया गया। अब ऐसे में हाल ही में आंसर की जारी कर दी गई है, उसको लेकर एक बार फिर से नया विवाद देखने के लिए मिल रहा है। ऐसे में अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्ती के बारे में, साथ ही अगर बात की जाए ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, साथ ही शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि UPTET परिणाम को लेकर आप सभी का इंतजार था, लेकिन हाल ही में UPTET को लेकर जो आंसर की है वो जारी कर दी गई है। और हर बार की तरह UPTET की आंसर की के अंदर अभी भी बहुत सारे विवाद देखने के लिए मिल रहे हैं। जैसा कि मैंने आप सभी को प्राइमरी के बारे में जानकारी दी थी कि प्राइमरी के अंदर लगभग तीन क्वेश्चंस को लेकर यहाँ से कॉमन नंबर दिए गए हैं। स्टार का मतलब ये है कि अगर आपने कोई भी ऑप्शन चुना हो या फिर नहीं भी चुना हो तब भी उसका आंसर आप सभी को मिलेगा, मतलब कि एक नंबर आपका मिलना तय है। लेकिन इससे कहीं ना कहीं मामला पूरे तरीके से ख़त्म नहीं होता है। बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका कहना है कि उनके पाँच नंबर या फिर चार नंबर कम हो गए या फिर तीन नंबर भी कम हो गए। कम कैसे हो गए उसकी जानकारी मैं आपको दे दूं, क्योंकि उन्होंने बाहर से जो मिलाया था किताबों के आधार पर, बुक्स के आधार पर, वहाँ पे उनके नंबर लगभग 104, 102, 190 या फिर अगर बात कीजिए, माफ़ कीजिए 90 की बात कर रहे हैं, 190 नहीं 90 की बात कर रहे हैं, तो ऐसे में उन छात्रों के दो दो तीन तीन नंबर और कम हो गए। कॉमन नंबर तो मिले ही हैं, लेकिन बावजूद उसके जब उनके एक दो नंबर और कम हो गए, उसके चलते वो कट ऑफ से और भी ज़्यादा बाहर हो गए। असल में पीएनपी के माध्यम से कुछ ही क्वेश्चनों के अंदर बदलाव किया गया है और कई क्वेश्चन अभी भी ऐसे हैं जिनको लेकर बदलाव करने की मांग की जा रही है। लेकिन अब आप सभी यहाँ पर पीएनपी से किसी प्रकार के कोई भी बदलाव की मांग नहीं कर सकते। उसकी वजह यह है कि फाइनल आंसर की पीएनपी के माध्यम से जारी कर दी गई है। इस बात को कहने में कोई दवाई नहीं है कि बहुत सारे अभ्यर्थियों के माध्यम से इस आंसर की को न्यायालय के अंदर चैलेंज किया जा रहा है। छात्रों का मानना है कि UPTET के अंदर अभी भी कई ऐसे क्वेश्चन हैं जिनको लेकर यहाँ से कॉमन नंबर या फिर उसके दो ऑप्शन सही होने चाहिए थे। कई छात्रों की तरफ से मुझे भी बहुत सारे कमेंट करके जानकारी दी गई कि सर हमारे तीन नंबर या फिर चार नंबर कम हो गए, आखिर आंसर की में ऐसा क्या हुआ? तो उसकी वजह कहीं ना कहीं हम ये कह सकते हैं कि कई क्वेश्चनों को लेकर पीएनबी ने बदलाव नहीं किया और कई क्वेश्चनों को लेकर जो बदलाव किया वो छात्रों के पहले से ही सही थे, जिसके चलते यहाँ पे अभ्यर्थी को ज़्यादा बेनिफिट नहीं मिला है। अब जो अभ्यर्थी यहाँ से असंतुष्ट होंगे इस मुद्दे को लेकर, वो कहीं ना कहीं न्यायालय में जाएंगे। अब न्यायालय की तरफ से एक नंबर कॉमन मिलेगा, दो नंबर मिलेंगे, या फिर इसमें कितना समय लग जाएगा ये डिपेंड करेगा कोर्ट के ऊपर। लेकिन पीएनपी की आंसर की के अंदर अभी भी कई ऐसे क्वेश्चन हैं जो कि पूरे तरीके से गलत हैं। ऐसे में एक दो नंबर से रह गए अभ्यर्थियों के लिए अब एक अंतिम रास्ता बचता है, जो कि है न्यायालय जाकर अपने एक क्वेश्चन को लेकर मांग करें।
क्योंकि TGT 2017 के पेपर के अंदर कई क्वेश्चन ऐसे देखने के लिए मिले थे जहां पे हिंदी के अंदर क्वेश्चन गलत थे। इसके अलावा कई क्वेश्चन ऐसे थे जिनको लेकर रिपीट किया गया था और 2017 के अंदर न्यायालय की तरफ से उनको गलत माना गया था, लेकिन पीएनपी के माध्यम से उनको भी यहाँ पे अभी तक सही नहीं किया गया है। इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पीएनपी हमेशा की तरह किसी न किसी भर्ती को लेकर किसी न किसी परीक्षा के अंदर गलत क्वेश्चन डालती है और उन गलत क्वेश्चनों को ठीक भी नहीं करती है। भले ही न्यायालय के माध्यम से ऑर्डर दिए गए थे 2017 के पेपर को लेकर, लेकिन पीएनपी ने अभी भी उसमें कोई सुधार नहीं किया है। जल्दी इसको लेकर नाराज अभ्यर्थियों के माध्यम से न्यायालय में याचिका डाली जाएगी। जो भी संबंधित अपडेट होगी आप सभी को इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। बाकी आप सभी कमेंट करके बताएं कि आपके नंबर कितने बढ़े और कितने नंबर कम हुए हैं, आप सभी क्वालिफाई हुए या फिर नहीं हुए या फिर बॉर्डर लाइन पर अटके हुए हैं। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर, क्योंकि इसी का इंतजार काफ़ी लंबे समय से किया जा रहा था। यूपीटीईटी के चलते नई शिक्षक भर्ती काफ़ी ज़्यादा पिछड़ भी गई है, क्योंकि UPTET पहले हुआ होता तो चुनाव से पहले भर्ती की मांग भी हो सकती थी। लेकिन हाल ही में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर कुछ नेगेटिव चीज़ें भी देखने के लिए मिली। पहले जब कैबिनेट की बैठक हुई तो योगी सरकार के माध्यम से भर्तियों को लेकर दिशा निर्देश जारी किए गए थे, लेकिन उस समय भी नई शिक्षक भर्ती को लेकर वार्ता नहीं हुई। हाल ही में जब बेसिक शिक्षा विभाग की बैठक हुई तो उसके अंदर भी जो आंकड़े रखे गए उसमें यह बता दिया गया कि हमारे पास छः लाख से ज़्यादा शिक्षक हैं और लगभग एक, एक करोड़ अस्सी लाख अभ्यर्थी हमारे पास पढ़ते हैं, तो इसको अनुपात समानुपात पूरा कर दिया गया। लेकिन अगर बात की जाए नई शिक्षक भर्ती को लेकर, ना तो बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री के माध्यम से कोई जानकारी दी गई। कल भी जब आपको मैंने एक इंटरव्यू सुनाया तो उनके माध्यम से नई भर्ती को लेकर बार बार गोल गोल सवाल सवालों के जो जवाब हैं वो यहाँ पर रखे गए। बार बार जानने का प्रयास हुआ कि नई शिक्षक भर्ती को लेकर क्या करेंगे, तो उन्होंने पेंडिंग या फिर इसके अलावा कोर्ट से संबंधित जानकारियां दी, नई भर्तियों को लेकर बचते हुए दिखाई दिए। एक बार फिर से बेसिक शिक्षा विभाग के माध्यम से एक बड़ी जानकारी निकल कर आ रही है जो कि संबंधित है नई शिक्षक भर्ती को लेकर। नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर तमाम बेसिक के अधिकारियों के साथ में छात्रों की तरफ से बैठक करके जानने का प्रयास हुआ कि नई शिक्षक भर्ती के लिए सरकार के माध्यम से क्या तैयारियां की जा रही हैं। पहले नंबर पर आप सभी को प्रताप सिंह बघेल देखने के लिए मिलेंगे जो कि सचिव हैं। इसके अलावा आपको देखने के लिए मिलते हैं गणेश कुमार जी। इसके साथ ही अगर बात की जाए यहाँ पर सर्वेंद्र विक्रम ठाकुर, इन सभी के साथ में जानकारी लेकर एक ही मुद्दे को जानने का प्रयास किया कि नई शिक्षक भर्ती को लेकर सरकार का क्या कहना है। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल भी जाएगा। हालांकि छात्र सतानवे हज़ार भर्ती की मांग करते हैं, सरकार तो संतुष्ट अभी तक नहीं दिखाई दी है। यहाँ पे लिखा है कि शिक्षा मंत्री संदीप सिंह की बैठक के अंदर एससीईआरटी के डायरेक्टर सर्वेंद्र और इसके अलावा अगर बात की जाए बेसिक के गणेश सर, इसके साथ ही और भी तमाम अधिकारी वहाँ मौजूद हुए थे, जहाँ पर नई शिक्षक भर्ती के संबंध में गणेश सर के द्वारा बताया गया कि आप शिक्षा मंत्री से मुलाकात करके इस मुद्दे को संज्ञान में ला सकते हैं। बाकी अभी कोई सूचना नहीं है और ना ही बैठक के अंदर भर्ती से संबंधित कोई चर्चा देखने के लिए मिली है।
इसकी दो वजह हो सकती है। पहली वजह तो ये है कि 6800 का मामले का लटकना। आप जानते हैं कि 6800 की चयन सूची जारी की गई थी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर, जो आरक्षण से पीड़ित अभ्यर्थियों के लिए। सरकार ने अभी तक 6800 को लेकर अपना स्टैंड पूरे तरीके से क्लियर नहीं किया। मामला न्यायालय में लटका हुआ है। 6800 वाले अभ्यर्थी भी कहीं ना कहीं परेशान हैं उनके भविष्य को लेकर। तो सरकार कहीं ना कहीं 6800 को भी लटका के बैठी हुई है। वहीं दूसरी तरफ नई शिक्षक भर्ती को लेकर भी चुप्पी साधी हुई है। दूसरा कारण इसका हो सकता है, वो आप सभी जानते हैं कि यहाँ पे बेसिक के अधिकारियों के माध्यम से जो प्रेजेंटेशन दिया गया था कि हमारे पास 6 लाख से ज़्यादा शिक्षक हैं। ऐसे में जब यहाँ पे जानकारी दी गई कि 6 लाख शिक्षक हैं, जिसके अंदर शिक्षा मित्र, अनुदेशक और इसके अलावा जो भी यहाँ पे बेसिक के अंदर मौजूद होते हैं उन सभी को जोड़कर बता दिया गया। लेकिन आप जानते हैं कि प्राथमिक के अंदर लाखों की संख्या में पद खाली हैं, अगर शिक्षा मित्र अनुदेशकों के पदों को हटाकर देखा जाए तो। इसी के चलते अधिकारियों के माध्यम से बेसिक शिक्षा के तमाम उन बड़े-बड़े अधिकारियों का कहना है कि नई शिक्षक भर्ती को लेकर ना तो सरकार के माध्यम से कोई अपडेट है, ना ही शिक्षा मंत्री के माध्यम से, और ना ही बैठक के अंदर अभी तक ऐसा देखने के लिए मिला है। आखिर सरकार चाहती क्या है, शिक्षक भर्ती को लेकर क्लियर नहीं है। पुराने शिक्षा मंत्री सत्रह हज़ार भर्ती की बात करते थे, लेकिन नए शिक्षा मंत्री भर्ती को लेकर बात भी नहीं करते। हालांकि अभी इसको लेकर ज़्यादा कुछ कहना जल्दीबाजी होगी, लेकिन नई शिक्षक भर्ती को लेकर संकट के बादल मंडराते हुए दिखाई दे रहे हैं अभ्यर्थियों के लिए। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, बहुत सारे अभ्यर्थी ऐडेड जूनियर को लेकर इंतजार कर रहे हैं कि इस भर्ती का जो प्रोसेस है वो कब तक आगे बढ़ेगा। इसके बारे में कई अधिकारियों के माध्यम से जानकारी मिली है कि जब UPTET को लेकर दिशा निर्देश जारी किए गए थे शिक्षा मंत्री के माध्यम से, उसी समय पर ऐसी तमाम भर्तियों को लेकर, चाहे वो 6800 का मामला हो या फिर ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर, विभाग के माध्यम से इन दोनों भर्तियों को प्राथमिकता पर रखकर पूरा करने को लेकर दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं। अधिकारियों का मानना है कि अब UPTET का परिणाम जारी कर दिया गया है, बहुत जल्द शिक्षा निदेशालय के माध्यम से ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर भी कार्य शुरू कर दिया जाएगा। अभी तक अधिकारियों के माध्यम से जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक यही है कि अप्रैल के अंत तक ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती की जो फाइल है वो पूरे तरीके से क्लोज हो सकती है, क्योंकि इस भर्ती के अंदर ज़्यादा लंबा प्रोसेस नहीं है। ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह दिनों के अंदर ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को शुरू से लेकर अंत तक खत्म कर दिया जाएगा। बस इंतजार किया जा रहा है शासन आदेश का। जैसे ही सरकार के माध्यम से, जैसे कि UPTET को लेकर शासन आदेश जारी किया गया था कल की तारीख में और आज आपका परिणाम आ गया, ऐसे ही किसी दिन ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर एक लिखित शासन आदेश जारी होगा शिक्षा निदेशालय की तरफ से, और उसके बाद में नई शिक्षक भर्ती को मतलब ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती को लेकर भी रास्ता यहाँ से साफ हो जाएगा और इसकी जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी जाएगी। जानकारी मिली है कि शिक्षा मंत्री के माध्यम से इस भर्ती को लेकर भी निर्देश दे दिए गए हैं। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो एक हफ्ते के अंदर ऐडेड जूनियर शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया भी शुरू हो जाएगी। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।